दोस्तो, सुपर बाइक हर लड़के का ड्रीम होता है हर लड़का चाहता है कि वो एक दिन एक सुपर बाइक ओन करे लेकिन ये सब के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो इसको ओन कर पाए या फिर अफोर्ड कर पाए ये बहुती जादा expensive to run and maintain होते है पर एक्जामपल ये डुकाटी V4 Superleggera का कॉस्ट है 73 लाक रुपीज बिफॉर टैक्स लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने पैशन को प्राइस टैक्स से नहीं तोलती दोस्तो आज का विडियो होने वाला है उसी टॉपिक पर चलिए देखते हैं 7 homemade superbikes of India पहला नंबर में है यमाहा R15 जिसको modify किया गया है यमाहा R6 का लुक देने के लिए नेक्स्ट हम देखेंगे Pulsar NS200 को modify किया गया है Kawasaki Z1000 के लोग पर बहुत सारे बाइक से दोस्तों जहाँ पर modify किये गए है चलिए देखते हैं देखकर बहुत मुश्किल है ये कहना कि ये actually में एक Kawasaki Z1000 नहीं है दोस्तों comment section में ज़रूर लिखेगा कि अभी तक आपको modifications पसंद आ रहे है या नहीं आगे हम देखने वाले है one of India's favorite bike KTM RC390 जिसको modify करा गया है KTM RC8 के लोग पर नंबर चार पर है एक बहुती affordable और पसंदीदा bike Yamaha SZR जिसको modify किया गया है एक Ducati पाने गयाले के लोग पर guys don't forget to like अगर आपको content पसंद आ रहा है तो and do subscribe for future videos number 3 में है एक बहुती well modified bike जो है Pulsar 220 जिसको modify किया गया है GSXR 1000 के लोग पर guys यह bike was one of my favorites from the edit क्योंकि आप देखी सकते हैं यह bike कितने ही अच्छी तरीका से modify गया गया है इस bike में USD forks और एक single sided swing arm तक दिया गया है next हम बात करते है Pulsar 150 की जिसे modify किया गया है इंडिया की फ्रेवरेट हाया बूसा के लोग पर इससे पहले कि हम आगे बढ़े नंबर वन की तरह guys here are some honorable mentions इन modified bikeos की donor bike की ऊपर जादा information नहीं है इसलिए यह सब bike honorable mentions पर है आगे बढ़ते हैं हमारी number one bike की तरफ जो है Benelli 300i modified into Ducati Panigale 899 इस bike को इतने अच्छे तरीके से modify किया गया है कि it's very hard to tell it apart from the real deal क्या बोल सकते है guys कि इन में से कौन सी real है और कौन सी replica है thank you for watching the video guys do like and comment and milta हूँ आपसे एक नए वीडियो पर